Hi guys, welcome, this is your Samir Kohli sir with another lecture of the topic called 9th class ki gravitation. 9th class ki gravitation ke numericals ki thोड़ी सी tip दी थी. बस ये याद रख लेना के जो छोटी मोटी tip आपको last lecture में दी गई थी. तो 9th class ki gravitation में, numericals में, हमें पता था V is equals to U plus A T की जगा. हम लोग लिखेंगे V is equals to U plus G T. G is acceleration due to gravity. S is equals to U into T plus half into A T square ki जगा. हम लोग लिखेंगे H, small h लिख देना, is equals to U T plus half G T square. और V square minus U square is equals to 2 A S ki जगा. V square minus U square is equals to 2 G H लिखेंगे. यह हमने करा था last lecture में. उपर जाते हुए, G is negative. नीचे आते हुए, G की value is positive. और जब नहीं दे रखे होगी G की value, तब आप G की value लोगे 9.8 meters per second square. यह याद रख लेना, कुछ questions में, अगर given होगा 10 meters per second square, तब ही लेना. अगर given होगा, तब ही लेना, वरना फस जाओगे. अदर्वाइस गडबड हो जाएगी. और एक और बात, जब किसी चीज़ को उपर फैका जाता है, तो at maximum height, at maximum height, उस body की velocity हो जाती है, 0 meters per second. क्योंकि maximum height पर जाकर, हर body रुक जाती है. यह बहुत important point है, और एक और बात, whenever a body is dropped, फैकी नहीं जारी, ड्रॉप करी जारी है. ड्रॉप, ड्रॉप जब करते हैं किसी भी body को, किसी भी चीज़ को, जब भी ड्रॉप किया जाता है, यह cell I hope दिख रहा होगा आपको, जब भी किसी चीज़ को ड्रॉप करते हैं, तो उसकी initial velocity, तो city is u, 0 meters per second, चाहो तो एक बार मुझे pause करके, rewind करके, दुबारा से देख लो, pause करके, rewind करके, दुबारा से देख लो, ताकि जब मैं आपको numericals करा हूँ, तो आप वो numericals कर पाओ, छोटे मुटे numericals हैं, पंगे लेते हैं, वो बोलते हैं, stone falls from a building, a stone falls from a building and reaches ground 2.5 seconds later, how high is the building, how high is the building, और bracket में दिया हुए, g is equals to 9.8 meters per second square, सबसे पहली चीज़ जो मैं बोलूँगा, as a teacher, जो तुम्हे मेरी माननी चाहिए बात, question को देखो और मुझे 2 मिनट के लिए pause गर दो, अपना दिमाग लगा, अपना दिमाग, किसी के चक्कर में मत पढ़ो, use your own brain और अपना answer लाओ, और अपने माता पिता को बताओ, देखो हमारा answer ठीक हागया, अब, अगर आपने मुझे 2 मिनट पॉस किया था, तो मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, अब इसके बाद स्टोन फाल्स, फाल्स मतलब गिरा, फैका नहीं गिरा, फैका नहीं गिरा मतलब U is equals to 0 meters per second, फाल्स from a building and reaches the ground 2.5 seconds later, टाइम हो गया 2.5 seconds later, how high is the building, H मांगा गया है, how high is the building, और G की value दे रखिया है, 9.8 meters per second square, और क्योंकि body नीचे की तरफ गिर रही है, तो authority से यहां पर, plus 9.8 meters per second square लिखो, और फिर मुझे 30 seconds के लिए, pause कर दो और खुद से करो, देखो कौन सी equation लगेगी, हमें H निकालना है, V is equals to U plus GT, V square minus U square is equals to 2GH, और H is equals to UT plus half GT square, जिन्दगी में यह जरूर पता होना चाहिए, कि क्या नहीं करना, जब हमें यह पता चल जाता है, क्या नहीं करना, तो हम बहुत सारी परिशानियों से, पीछा छुड़वा लेते हैं, तो class बोलेगी सर, यह तो नहीं करना, क्योंकि H निकालना है, इन दोनों में हम confused हैं, यह वाली लगाऊं या यह वाली लगाऊं, तो मैंने का, H भी नहीं दे रखा, और V भी नहीं दे रखा, तो यह भी नहीं लगेगी, कोई भी ऐसी equation, जिसमें दो चीज़ें ना गिवन हो, वो कभी भी नहीं लगेगी, यह बात याद रख लेना, अब बचा गया, H, H हमने निकालना है, U, U is 0, into 2.5, plus half, into G is 9.8, into time is 2.5 का, whole square, 0 into anything is equals to, 0, H is equals to half, into 9.8, into 2.5, into 2.5 is 6.25, सारा गेम अब end में आके रह जाता है, आपकी calculations पे, do the calculations, and find the final answer, यह से कट जाएगा, 4.9, H is equals to 4.9, into 6.25 meters, यह आपका final answer होगा, अगर आपने यह किया है, तो मैं आपकी बहुत, बहुत, बहुत तारीफ करता हूँ, यह questions मैं चाहता, तो पहले से ही लिखके आ सकता था, नहीं, मैं पहले से ही लिखके आ सकता था, नहीं, मैंने क्यों नहीं लिखे, मैंने क्यों नहीं लिखे, ताकि जब मैं question लिखूँ, तब आप इनको समझ पाऊँ, a stone, a stone, is thrown, vertically, upwards, ball को उपर फैंको, पूरी जान लगाके, with, a speed, of, 20 meters per second, how high, how, high, will, it, go, before, it, begins, to fall, कितना उपर तक जाएगा गिरने, वापस आने से पहले, और यहाँ पर थोड़ी, उन्होंने मदद का रखिया है, G is equal to 10 meters per second square, दे रखा है, G दे रखा है, 10 meters per second square, तो बिल्कुल चिल करेंगे, फिर वोई game, 90 seconds के लिए मुझे pause कर दो, 90 seconds के लिए मुझे रोक दो, और एक बार खुद से करो, एक बार खुद से ट्राइ करो, अच्छा लगेगा, मज़ा हैगा, तो बच्चे ने का, एक स्टोन को उपर फैका गया है, with a speed of 20 meters per second, तो U, is 20 meters per second, इतना हमें पता है, कि maximum height पर, V is equals to 0 meters per second, हो जाता है, क्योंकि maximum height per body रुक जाती है, और फिर नीचे आना शुरू करती है, तो इस एक लाइन में ही, दो लाइन्स दे रखी थी, U दे रखा था, how high it will go before it begins to fall, how high में, वो हमसे मांग रहे हैं कि भाया, H निकालो, भाया, H निकालो, तो H is equals to, अभी अभी तो करा है, UT plus half GT square, तो बच्चा बोलेगा, यहाँ पर time नहीं दे रखा, तो यहाँ पर G, यहाँ पर G जो लोगे, वो लोगे, minus 10 meters per second square, क्यों? क्योंकि body उपर जा रही है, बटा, body नीचे नहीं आ रही, body उपर जा रही है, तो यहाँ पर, टारेक्ली बच्चा बोलेगा, V square minus U square, is equals to, 2 into G into H, V square is, 0 square, minus 20 का square, is equal to, 2 into minus 10, into H, class बोलेगी, minus बाहर है, 400 is equals to, minus 20 H, minus से minus गया, H is equals to, 400 upon 20, H is equals to height 20, 20 के आगे, meter जरूर लगाना, the body will go, to a height of 20 meters, before it begins to fall, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, माता नानी का नाम लो, और तरीका ऐसे ही जाएगा, अगर समझ आया है तो, इसके बाद, एक और numerical, वो कहते हैं, when a cricket ball, when a cricket ball is thrown, is thrown vertically upwards, it reaches a maximum height of 5 meters, it reaches a maximum height of 5 meters, a, what was the initial speed of the ball, b, how much time, is taken by the ball, before, how much time is taken by the ball, to reach the highest point, अराम से मुझे इस बार, दो मिनिट के लिए पॉस करना, दो मिनिट के लिए पॉस करना, और यह वाला numerical, खुद से ट्राय करना, यह numerical basic है, एक आदा आएगा और एक आदा आना भी चाहिए, एक्जाम में इस टाइप के numerical, जरूर आने चाहिए, ताकि आप उन numericals की खदर कर सको, यह numerical बहुत important है, और फिर, अगर हम कोई भी numerical उठा लेंगे, हर numerical इस ही तरीके का होगा, यही तीन चीजें होंगी, जो आप से पूछी जाएंगी, जो मैं आगे पीछे, जैसे मर्जी आपको समझा दूँ, वह एक ही बात हहिए, when a cricket ball is thrown vertically upwards, ball को उपर फैंकने के लिए, मैं चाहूँ गा कि मुझे 2 सॉर आपज कर दो, तो when a cricket ball is thrown vertically upwards, उछा the maximum height of 5 meters, height तो दे रखिया है, 5 meters, बट यही पे मुझे एक चीज और दे रखिया है, 0 meters per second, क्योंकि maximum height per V vocuals to 0, हो जाता है ये बात याद रख लेना और what was the initial velocity of the ball भाई सब वो तो हमें भी नहीं पता how much time is taken by the ball to reach the highest point how much time time भी मांग रहे हैं इसमें तो दो चीज़े मांग ली और दे की चीज़ रखी है इतने में एक बच्चा बोलेगा सर गिवन हो या ना हो acceleration due to gravity हर जगा लगती है 9.8 meters per second square और क्योंकि body को उपर फैका गया है तो minus का sign आएगा अगर आप इतना भी लिखाते हो दो number के numerical में आपको आदा number तो कोई नहीं चीनेगा आदा number तो भीया देना ही बढ़ेगा अब अब क्या करें बच्चा बोलेगा सर h भी नहीं दे रखा कुछ भी नहीं दे रखा v is equals to u plus gt first equation of motion लगाई v 0 is equals to u नहीं दे रखा g sir minus 9.8 into t sir t भी नहीं दे रखा तो बच्चा बोलेगा तो फस गया u minus 9.8 t is equals to 0 u is equals to 9.8 t u की जगा हम लोग लिखते हैंगे 9.8 t sir इसका कोई फाइदा तो हुआ नहीं कोई फाइदा नहीं हुआ अब क्या करें यहां तो फस गए अब second equation of motion है h is equals to ut plus half gt square ना ये दे रखा है u भी नहीं दे रखा और t भी नहीं दे रखा v square minus u square is equals to 2gh बच्चा बोलेगा sir u नहीं दे रखा ये दिया हुआ है ये दिया हुआ है ये दिया हुआ है तो पहले ही third equation of motion लगा लेते कोई बात नहीं लगी कोई बात नहीं बट क्यों गलती गलती सीखो बस तो बच्चा बोलेगा v square minus u square is equals to 2gh 0 square minus u square is equal to 2 into minus 9.8 into h is 5 minus u square is equals to minus 9.8 into 10 तो minus से minus कट जाएगा u square is equals to 98 decimal अटाओगे तो u बराबर हो जाएगा under root में 98 u बराबर हो जाएगा under root में 7 into 7 into 2 u बराबर हो जाएगा 7 root 2 meters per second अब 9th class का बच्चा ये बोले कि मुझे root 2 नहीं पता तो u बराबर है 7 into root 2 की value होती है 1.41 1.4142 रियल नंबर हमने पड़ा हुआ है तो आप root 2 की value डालोगे 1.41 u is equals हो जाएगा 7 into 1.41 meters per second अब जैसे ये u डाला बच्चा बोलेगा 9.8 t बराबर था u तो 9.8 t बराबर है u के u की value आई है 7 into 1.4 तो t आजाएगा 7 into 1.4 upon 9.8 decimal से decimal काट देना और आपका time की value भी आ जाएगी ये numericals इसी प्रकार के होते हैं अगर इन numericals को पकड़ लोगे तो दुनिया में कोई भी ताकत तुम्हें रोक नहीं सकती ये याद रख लेना अगर साथ हो तो मैं एक आदा numerical और ढूंड रहा हूं अगर मैं समझा पाऊं तो ध्यान से मास वेट देखर रका है ए पीस ऑफ स्टोन है रखा है एसका मतलब समयना maximum height का मतलब हो गया V is equal to 0 meters per second in 3 seconds in 3 seconds if the acceleration of the stone acceleration of the stone is 9.8 meters per second square मगर यहां minus आएगा क्योंकि thrown vertically upwards है directed towards the ground calculate the initial velocity of the stone with which it is thrown upwards अब इस बार मैंने question नहीं पढ़ा लिखा, मैंने question पढ़ा अगर मेरी पढ़ने की चीज आपको समझ आई है, तो subscribe to this channel this is your channel यहां पर बच्चा बोलेगा sir V is equals to U plus GT V 0 is equals to U, U plus minus 9.8 into 3 0 is equals to U minus 8, 3's are 24, 2 27.4 U is equals to 27.4 0.4 meters per second is the initial velocity 9 ती है 27, 29 आएगा 29 feeling आ रही थी कि मैंने गलत करा है 29.4 meters per second numericals करने जरूरी हैं physics का जो main आगे अब 11 बार्वी में बच्चों को physics में दिक्कत कहा आती है 11 बार्वी में 11 बार्वी में 11 से पहले teacher theory तो करा देता है theory अब को समझ भी आ जाती है but सिर्फ theory is like chowel पहुत अच्छे chowel बना दिये खा के पेट भी भर जाएगा ले देकर पास भी हो जाओगे but सिर्फ चावल से जीवन नहीं चलेगा तो अगर 11 12 में physics लेनी है तो पहले एक बात याद रख लेना आपकी theory strong होनी चाहिए theory means concept strong होने चाहिए concept strong होने के बाद फिर आपको पता होना चाहिए कितनी derivations है अभी आपके 9th class के course में derivations बहुत कम है बट एक अच्छा बच्चा जिसको life में अच्छा बनना है अच्छी tip वीडियो के end में मिलेगी वीडियो के शुरू में नहीं मिलेगी वीडियो के शुरू में तो वो आते हैं window shopping वाले एक मिनट वीडियो देखी और judge कर लिया यह teacher कैसा है बेकार है अच्छा है जो भी है एक सेकंड की एक मिनट की वीडियो एक मिनट में आप बन्दा judge कर लोगे पूरी-पूरी जिंदीकी निकल जाती है लोगों को judge करने में तुम्हें आज भी लगता है तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हें नहीं समझते इतने सालों से उनके साथ रह रहे और तुम मेरी वीडियो एक मिनट में judge भी कर लोगे वाँ सीधे ही judge बन जाओ ना तो ध्यान देना इस बात पे derivation जब अगर 9th में अगर आप हो 9th और 10th में हो और अगर आपको 11th और 12th में physics लेनी है तो जब भी derivation आ जाए once a week हफते में एक derivation ज़रूर करा करो plus एक word आता है numericals numericals में three numericals per week ये तो कोई जादा नहीं है ना अगर एक हफते में तीन numericals कर लोगे तो 11th और 12th में physics पढ़ने में समझ आएगी नहीं तो पूरा ब्रह्मांड चांड लेना अच्छे physics के teacher बहुत कम है उनको आता सब कुछ है बढ़ वो आपके दिमाग में land करना हवाई जाज बहुत बड़ी है हवाई जाज की landing matter करती है कि landing कैसे होगी ये teacher है हवाई जाज में कभी नहीं है landing platform तुम हो तो जब तुम्हें आदत होगी शुरू में शुरू से ही तुम्हारा physics पढ़ने का aptitude अच्छा होगा तो तुम अच्छा करोगे और अगर crash landing हो जाएगी तो जिन्दी की पर कहोगे यार physics में दिक्कात है physics में दिक्कात है ज़र उदर भागोगे एक बहुत इंपोर्टन टिप है जो नाइन्थ में दे रहा हूं अगर 11 और 12 में science लेनी है तो आपको पता है कि 9 में 5-7 derivations है first equation of motion, second equation of motion, third equation of motion mathematically, graphically फिर उसके बाद Newton second law of motion है law of conservation of momentum है acceleration due to gravity की वो derivation है work power energy की एक दो derivations है sound में frequency वो lambda वाली आएगी total 7-8 derivations है अगर हफते में एक derivation कर लोगे ना Sunday के दिन वैट, Sunday को क्या पढ़े तो Sunday को ये पढ़ो, this is Sunday homework homework नहीं है, मुझे अपने आपको strong मनाना है सही लगाओ तो please follow कर लेना गलत लगाओ तो ignore कर देना आप तक कर भी चुके होगे, फिलाल के लिए Samir Sir is saying you goodbye, God bless all Jai Matari